जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Avatar study 7054 में। मैं पाल प्रवीण आज के वीडियो में बात करेंगे भारत का भूगोल। इस वीडियो के माध्यम से टॉप 50 प्रश्न कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ, भारत का भूगोल। आज का पहला प्रश्न है, सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश निम्नलिखित में से किसी एक से भी होकर गुजरता है। तो किस राज्य से होकर गुजरता है आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश और एक राज्य से और होकर गुजरता है तो वह राज्य कौन सा हो जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान राज्य से होकर के गुजरता है। ठीक है, सिक्किम और राजस्थान राज्य से होकर के गुजरता है। आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, भारतीय मानक समय की देशांतर रेखा किस नगर से होकर गुजरती है? देशांतर रेखा की बात करें साथियों तो देशांतर रेखा किस नगर से होकर गुजरती है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, इलाहाबाद से होकर के देशांतर रेखा गुजरती है। ठीक है साथियों, कहाँ से? इलाहाबाद से। और इलाहाबाद का जो नाम परिवर्तन करके इसका प्रयागराज कर दिया गया है। अगला ऑप्शन है, नंदा देवी स्थित है। नंदा देवी की बात करें साथियों तो नंदा देवी कहाँ पर स्थित है? ठीक है, नंदा देवी स्थित है हिमाचल प्रदेश, नेपाल में, उत्तराखंड में या फिर सिक्किम में। नंदा देवी की बात करें तो उत्तराखंड में साथियों नंदा देवी स्थित है। सही आंसर जाता है इसका ऑप्शन नंबर बी, कहाँ पर? उत्तराखंड में। अगला ऑप्शन है, गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में अवस्थित है? गुरु शिखर पर्वत चोटी की बात करें मित्रों तो ये किस राज्य में अवस्थित है? सही आंसर हो जाता है राजस्थान राज्य में स्थित है। और सबसे ऊंची चोटी है आपकी अरावली पर्वत है, उसकी सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। ठीक है, सबसे प्राचीन पर्वत की बात करें तो अरावली पर्वत है और उसी की जो गुरु शिखर चोटी है उसी पर्वत की चोटी है। नंदा देवी चोटी किसका भाग है? असम हिमालय का, कुमाऊं हिमालय का, नेपाल हिमालय का या फिर पंजाब हिमालय का? नंदा देवी चोटी किसका भाग है? सही आंसर जाता है इसका कुमाऊं हिमालय का भाग है। Option number B right answer है। नंदा देवी कुमाऊं हिमालय का भाग है। निम्नलिखित पर्वत शिखरों में कौन सा एक भारत में अवस्थित नहीं है? निम्नलिखित पर्वत शिखरों में कौन सा एक भारत में अवस्थित नहीं है? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप सभी लोग वीडियो को भी शेयर करें। निम्नलिखित पर्वत शिखरों में कौन सा एक भारत में अवस्थित नहीं है? गोसाई धान, कामेत, नंदा देवी या फिर त्रिशूल? सही आंसर हो जाता है इसका Gosai Dhan. Option number B A right answer है, गोसाई धान। ठीक है, ये पर्वत शिखरों में एक भारत में अवस्थित नहीं है। बाकी आपके कामेत, नंदा देवी, त्रिशूल ये सभी भारत के हैं, लेकिन ये भारत का नहीं है।
अगला ऑप्शन है कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच स्थित है वे हैं। ठीक है, आपको बताना है कि कुल्लू घाटी जिन पर्वतों श्रेणी के बीच स्थित है वे कौन कौन से हो जाते हैं? धौलाधार तथा पीर पंजाल, रणजोत तथा नांगटिब्बा, लद्दाख तथा पीर पंजाल या मध्य हिमालय तथा शिवालिक। तो कहाँ पर यह स्थित है? सही आंसर देंगे सभी लोग। तो ये हो जाती है आपकी धौलाधार तथा पीर पंजाब, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला ऑप्शन है महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट कहलाते हैं। महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट कहलाते हैं, राइट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी दक्कन का, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सत्यइंद्र। ठीक है, सत्येंद्र राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में कौन एक सुमेलित नहीं है? यहाँ पर मिलान करना है, बताना है कि कौन सा एक सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर बात करें लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड का है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश का, पालघाट केरल का, लेकिन आपका नाथुला अरुणाचल प्रदेश का नहीं है। यही हमारा कैसा हो जाएगा राइट, ये सुमेलित नहीं है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? कर्क रेखा की बात करें साथियों तो कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? सही आंसर है बिहार राज्य से होकर के कर्क रेखा की गुजरती है, बिहार और झारखंड से। कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करता है? कौन सा अक्षांश भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करता है? सही आंसर होगा इसका 23, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा 23 डिग्री, 23 मिनट और 30 डिग्री। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में कौन महाराष्ट्र में स्थित है? निम्नलिखित में कौन महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? महाराष्ट्र में नहीं स्थित है, हमको बताना है कौन महाराष्ट्र में स्थित नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों मांडव पहाड़ियां, option number C right answer है, मांडव की पहाड़ियां महाराष्ट्र में स्थित नहीं है। चौराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है, जो चौराबाड़ी ग्लेशियर है साथियों ये कहाँ पर स्थित है? तो केदारनाथ मंदिर के उत्तर में, option number C right answer है। केदारनाथ मंदिर के उत्तर में चौराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है। सबसे बड़ा हिमनद निम्नलिखित में कौन सा है? सबसे बड़ा हिमनद, हिमनद की बात करें तो सबसे बड़ा हिमनद कौन सा हो जाता है? सही आंसर है Gangotri, option number B right answer है। गंगोत्री सबसे बड़ा हिमनद है। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग है जिसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 सही आंसर जाता है इसका गोडवालैंड, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर है, गोडवालैंड ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए, भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए। सभी लोग कमेंट करेंगे और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।
questuon नंबर 16 का सही आंसर जाता है इसका ऑप्शन नंबर बी, पैलियोजोइक महाकल्प। ठीक है, पैलियोजोइक महाकल्प में। मेघालय का पठार है, तो मेघालय की पठार की बात करें हिमालय श्रेणी का, प्रायद्वीपीय खंड का, पूर्वी घाट पर्वतों का या सतपुरा श्रेणियों का। सही आंसर जाएगा इसका मित्रों क्वेश्चन नंबर 17 का प्रायद्वीपीय खंड का, option number B right answer है। मेघालय का पठार कैसा है? प्रायद्वीपीय खंड का। छोटा नागपुर पठार स्थित है, छोटा नागपुर पठार स्थित है एक अग्र गंभीर है, option number A right answer है। छोटा नागपुर पठार एक अग्र गंभीर है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अरावली एवं कस्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? अरावली एवं कस्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? सही आंसर हो जाता है क्या इसका मालवा का पठार, option number A right answer है। ठीक है, आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दंडकारण्य क्षेत्र अवस्थित है, दंडकारण्य क्षेत्र अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर 20 सही आंसर है छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा में। ठीक है, छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा में। निम्नलिखित में से किस तट से भारत का औसत समुद्र तल नापा जाता है? किस तट से भारत का औसत समुद्र तल नापा जाता है? मुंबई, चेन्नई, कोचीन या फिर विशाखापट्टनम। सही आंसर जाता है ऑप्शन नंबर बी चेन्नई। अगला ऑप्शन है भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार है। भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार कितना है? तो प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार कितना है? सही आंसर हो जाएगा इसका तट 12 समुद्री किलोमीटर, तट से 12 समुद्री किलोमीटर तक। ठीक है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? आपको फिर से यहाँ पर बताना है कि कौन सुमेलित नहीं है। यहाँ पर सिपकीला दर्रा हिमाचल प्रदेश का है, नाथुला सिक्किम का, जोजिला कश्मीर का, लिपुलेख आपका उत्तर प्रदेश का नहीं है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये कैसा है? गलत, यही हमारा हो जाएगा राइट। पीर पंजाल श्रेणी आती है, पीर पंजाल श्रेणी की बात करें साथियों तो कहाँ पर आती है? सही आंसर जाता है जम्मू एवं कश्मीर में, option number B right answer है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये कहाँ पर? सिक्किम में आपका नाथुला दर्रा स्थित है, सिक्किम में। जिस जिले से 70% पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह है। जिस जिले से 70% पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह है जोधपुर, धौलपुर, जैसलमेर या फिर नागौर। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका साथियों जैसलमेर से होकर गुजरती है, option number C right answer है। कहाँ से साथियों? जैसलमेर से। भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है? भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है? तो भारत 4 प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है। कितने साथियों? 4। भारत के किस राज्य समुद्री तट सबसे अधिक है? भारत का किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक है? तो गुजरात का। ठीक है, गुजरात का समुद्री तट सबसे अधिक है, सबसे अधिक है 1600 किलोमीटर। सबसे कम की बात करें साथियों तो गोवा का सबसे कम है, आपने याद रखना है। निम्नलिखित में कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है? सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में कौन सा आता है? सभी लोग कमेंट करेंगे। सही आंसर जाता है Minicoy, option number B right answer है मिनीकॉय। साथियों ये सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है। कोरी क्रीक स्थित है। कोरी क्रीक की बात करें साथियों ये अब स्थित कहाँ पर है? questuon नंबर 30 है, राइट आंसर देंगे सभी लोग। ये आपका स्थित है कच्छ के रन में, ठीक है, option number D right answer, Kutch के रन में कोरी क्रीक स्थित है। श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है। श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है। questuon नंबर 31 है, सही आंसर जाता है, सभी लोग देंगे इसका ऑप्शन नंबर सी पुलिकट झील के समीप। Option number C right answer है, पुलिकट झील के समीप श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है। निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में कौन सा द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य है? कौन सा द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य स्थित है? questuon नंबर 32 है, तो श्री भारत और श्रीलंका के मध्य कौन सा द्वीप स्थित है? सही आंसर हो जाता है Rameshwar, option number B right answer है Rameshwar, sorry option number C right answer है रामेश्वर द्वीप श्रीलंका और भारत के बीच स्थित है। मणिपुर का अधिकांश धरातल है, तो मणिपुर का अधिकांश धरातल कैसा है? पठारीय, दलदली, मैदानी या फिर पर्वतीय? सही आंसर देंगे सभी लोग। सही आंसर जाता है पर्वतीय, ठीक है, option number D right answer है। मणिपुर का अधिकता जो अधिकांश धरातल है वह कैसा है? पर्वतीय। वैरन द्वीप अवस्थित है। वैरन द्वीप की बात करें मित्रों तो वैरन द्वीप अवस्थित है, सही आंसर जाता है बंगाल की खाड़ी में, ठीक है, option number A right answer है बंगाल की खाड़ी। भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट का नाम दिया जाता है, नाम से जाना जाता है? सिलिकॉन स्टेट का नाम से किस राज्य को जाना जाता है? सिलिकॉन स्टेट, तो कर्नाटक को सिलिकॉन स्टेट कहा जाता है। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? आपको सुमेलित बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो आपका छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ मैदान से, झारखंड छोटा नागपुर पठार, महाराष्ट्र वृक्ष छाया प्रदेश से है। आंध्र प्रदेश की बात करें मित्रों ये हमारा कैसा हो जाएगा? गलत, और यही हमारा सम्मिलित नहीं है, ठीक है, महाल नहीं, ये नहीं होता है। अगला ऑप्शन है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। सही आंसर रहता है पंजाब का भाग, option number B right answer है, पंजाब का भाग राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है? माउंट एवरेस्ट questuon नंबर 38 है, सही आंसर जाता है नेपाल में, ठीक है, नेपाल में, और नेपाल में इसको सागर माथा भी कहा जाता है, ठीक है, सागर माथा नेपाल में इसको कहा जाता है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम है, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है? सही आंसर देंगे सभी लोग, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम, तो राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के जो तट का नाम है वह क्या हो जाता है?
सही आंसर है इसका Coromandel. Option number A right answer है कोरोमंडल। निम्नलिखित में से किसे कैप कामोरिन के नाम से भी जाना जाता है? कैप कामोरिन के नाम से भी जाना जाता है। किसको कैप कामोरिन के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 40 है, सही आंसर देंगे सभी लोग। राइट आंसर हो जाएगा इसका कन्याकुमारी को। ठीक है, कन्याकुमारी को कैप कामोरिन के नाम से जाना जाता है। लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? लक्षद्वीप की बात करें साथियों तो कहाँ पर स्थित है? अरब महासागर में। ठीक है, अरब महासागर में आपका लक्षद्वीप स्थित है। निम्नलिखित में कौन सा एक प्रबल द्वीप है? कौन सा एक प्रबल द्वीप है? कमेंट करेंगे सभी लोग। ठीक है, प्रबल द्वीप की बात करें तो कौन सा एक प्रबल द्वीप है? प्रबल द्वीप की बात करें साथियों तो लक्षद्वीप आपका कैसा हो जाता है? प्रबल द्वीप। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? ईटानगर, ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? सही आंसर है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है साथियों? ईटानगर। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? क्वेश्चन नंबर 44 है, सही आंसर हो जाएगा इसका, सभी लोग देंगे एकदम। असम, शिलांग, मिजोरम, आइजोल, मेघालय, कोहिमा, नागालैंड, गुवाहाटी। तो यहाँ पर साथियों बात करें मिजोरम, क्या पर मिजोरम क्या हो जाएगा साथियों? मिजोरम आइजोल से संबंधित नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर we. इस पॉइंट को अपनी याद रखना है। आपकी असम शिलांग की राजधानी है, मेघालय कोहिमा और नागालैंड की गुवाहाटी, ये आपको याद रखना है। मिजोरम आइजोल से संबंधित नहीं है। देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? तो किसमें सबसे अधिक जिले हैं? क्वेश्चन नंबर 45, सही आंसर हो जाता है इसका उत्तर प्रदेश में। ठीक है, उत्तर प्रदेश में कितने? 75 जिले हैं। निम्न में कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य हो जाता है आपका राजस्थान। ठीक है, उत्तर प्रदेश की बात करें तो चौथे नंबर पर उत्तर प्रदेश आता है। जनसंख्या में आपका उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा है। निम्न में कौन सुमेल नहीं है? इसमें से आपको बताना है कौन सुमेलित नहीं है। त्रिपुरा, अगरतला, मणिपुर, आइजोल, नागालैंड, कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश या फिर ईटानगर। ठीक है, तो यहाँ पर सुमेलित नहीं है आपको बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका मित्रों क्या हो जाएगा? मणिपुर, आइजोल, ये कैसा हो जाएगा? सुमेलित नहीं है, बाकी आपके सभी सुमेलित हैं। ठीक है, लातूर किस प्रांत में है? लातूर की बात करें मित्रों तो लातूर किस प्रांत में है? तो Maharashtra, option number B right answer है। लातूर कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। कौन सी जनजाति दिवाली को शोक का त्योहार मनाती है? कौन सी जनजाति दिवाली को शोक का त्योहार मनाती है? मणिपुर, सॉरी क्वेश्चन नंबर 49 है, तो कौन सी जनजाति? थारू जनजाति, option number A right answer. Tharu जनजाति क्या करती है? दिवाली को शोक का त्योहार मनाती है।
तो ये थे मित्रों आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 questuon जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो का शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली फिर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।